नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज खबर कार्यक्रम। आप सबको eid की दिली मुबारकबाद। इस उम्मीद के साथ, इस आशा के साथ कि हमारा आपका प्यारा वतन अमन का राग गाता रहे, पूरे देश में सौहार्द बना रहे।
विदेश यात्रा पे गए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से सीधा सवाल, क्या वहाँ से उन्हें भारत में जिस तरह से नफरत फैलाई जा रही है वह दिखाई दे रहा है? यहाँ के सुलगते सवाल क्या उन्हें सुनाई दे रहे हैं?
खबर की खोज, सच की पड़ताल, जनपक्ष नजरिया, बेखौफ बेबाक, सत्ता का झूठ बेनकाब, आग में तपी पत्रकारिता दागती है सवाल दर सवाल। जिस समय देश में तापमान नई ऊंचाइयाँ छू रहा है, लगातार आसमान से गर्मी बरस रही है, ठीक उसी समय यह भी हमें नजर आ रहा है कि देश में, देश के एक छोर तक, केरल तक नफरती उन्माद किस तरह से पहुँचा है। और इसका जिक्र करना बेहद ज़रूरी है क्योंकि इससे पता चलता है कि जो नफरती पॉलिटिक्स है वह किसी भी राज्य को अछूता छोड़ने को तैयार नहीं है। जहां भी उसे जो भी पार्टनर्स मिल रहे हैं उनके साथ मिलकर वह देश के मुसलमानों के खिलाफ नफरत उगलने में कोई कमी, कोई कसर नहीं छोड़ रही। इसी कड़ी में देखा जा सकता है केरल के नेता पीसी जॉर्ज ने जिस तरह से वहां पर मुसलमानों के खिलाफ पूरा बयान दिया, वह जो पूरा आयोजन था अपने आप में तकरीबन वह उसी तरह का था जिस तरह से उत्तराखंड से लेकर हिमाचल प्रदेश में और delhi में धर्म के नाम पर अधर्म की संसद हुई, उसी टोन में वहां पर भी नफरत उड़ेली गई। और जिस तरह से जॉर्ज के पक्ष में भाजपा के केंद्रीय मंत्री उतरे, भाजपा की पूरी टीम उतरी और वहां पर जो ईसाई समुदाय, कैथोलिक ईसाई समुदाय के कुछ संगठन उतरे, उससे ऐसा लगता है कि नफरत की इस टीम की रणनीति बहुत गहरी है और वह देश भर में अपना विस्तार करना चाहती है। यहाँ ध्यान दीजिए कि यह जो क्रोनोलॉजी है यह कर्नाटक में है, uttar pradesh में है, उत्तराखंड में है, देश की राजधानी delhi में है, बिहार में है, mahashtra में है, haryana में है, यानी देश के हर कोने में तकरीबन एक ही ढंग की बातें लगातार हमें सुनाई दे रही हैं और अलग-अलग लोग इसमें झंडा लेकर आगे चल रहे हैं। मिसाल के तौर पर देखिए, haryana के अंबाला में जिस तरह से सरेआम देश का संविधान जमीन दोज करने की कोशिश की गई, वहां पर सबके सामने, जिसमें भाजपा के नेता, विधायक भी शामिल हैं, वहां पर सुदर्शन टीवी के जो पत्रकार हैं, जिनके ऊपर लंबे समय से ये आरोप लग रहा है कि वह नफरत फैलाते हैं, उन्माद फैलाते हैं, सुरेश चौहान, वह सबके सामने शपथ दिलाते हैं और शपथ हिंदू राष्ट्र की शपथ दिलाते हैं। वह कहते हैं कि हम प्रतिबद्ध हैं हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए और इसके लिए हम बलिदान देने और बलिदान लेने के भी तैयार हैं।
हिंदुस्तान को हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए आवश्यकता पड़ी तो हम बलिदान देंगे, लेंगे, लेकिन किसी भी कीमत पर हिंदुस्तान को हिंदू राष्ट्र घोषित करेंगे।
यानी ये जो पूरा का पूरा माहौल बनाया जा रहा है वह यह बताने के लिए काफ़ी है कि ये तमाम ताकतें जो uttar pradesh से लेकर केरल तक में फैली हुई हैं, यह एक दूसरे ढंग के कॉन्स्टिट्यूशन में विश्वास रख रही हैं। उसे लागू करने के लिए दूसरे ढंग का उन्माद फैलाने में कामयाब हो रही हैं। वरना क्या वजह है कि गाजियाबाद में जो हिंदू समागम का पोस्टर आपको दिखाई दे रहा है, जिसे तथाकथित तौर पर हिंदू राष्ट्र सेना ने जारी किया है, और उसमें ध्यान से देखिए जो आपको मार्क करके हम दिखा रहे हैं कि इसमें भारत का नक्शा भी गलत इस्तेमाल किया गया है। जो सो कॉल्ड अखंड भारत है उसके तहत पूरा का पूरा आस पड़ोस के तमाम देशों को इसमें शामिल कर लिया गया है। इस पोस्टर में uttar pradesh के चुने हुए मुख्यमंत्री yogi आदित्यनाथ की तस्वीर भी है और यह सब उस समय हो रहा है जिस समय eid मनाई जा रही है। और तो और mahashtra के पूर्व मुख्यमंत्री, भाजपा के नेता devendra fadnavis जिस तरह से सार्वजनिक तौर पर यह दावा करते हैं, यह कहते हैं कि जब बाबरी मस्जिद गिराई जा रही थी तब मैं वहां था, शिवसेना का कोई नहीं था। यह जो माहौल है, यह माहौल अपने आप में बहुत कुछ कह रहा है। यह बता रहा है कि एक कड़ी से दूसरी कड़ी, जो नफरत की कड़ियां बनाई जा रही हैं, इन्हें जोड़ने के लिए कितनी मशक्कत की जा रही है। इसी बीच कुछ घटनाएं जिन पर ध्यान देना बेहद ज़रूरी है, उनमें एक अहम खबर कर्नाटक से आ रही है। कर्नाटक में लंबे समय से हमें दिखाई दिया कि हिंदुत्व की प्रयोगशाला, बहुत ही नफरत की जो पूरी फैक्ट्री है, वो बिल्कुल दूसरे पैटर्न पर, दूसरे स्केल पर, दूसरे गियर में गई। लेकिन ठीक इसी समय वहाँ पर जिस तरह का करप्शन चल रहा है, जिस तरह का भ्रष्टाचार चल रहा है, उस पर बातचीत बहुत कम है।
इसकी एक मिसाल मिली जब भाजपा नेता दिव्या हरगाई को गिरफ्तार किया गया। कर्नाटक में सब इंस्पेक्टर भर्ती घोटाला हुआ, जिसमें बड़े पैमाने पर रिश्वत ली गई, जिसके बारे में वहां पर विधायक और पूर्व मंत्री प्रियंक खड़गे का आरोप है कि तकरीबन 545 सब इंस्पेक्टर की जो भर्ती का पूरा का पूरा मामला है, उसमें कर्नाटक के गृह मंत्री सहित शीर्ष अधिकारी शामिल थे। इसमें दिव्या की गिरफ्तारी पुणे से हुई। दिव्या वही महिला हैं जो हिजाब मामले में नफरत को एजेंडा चलाने वाली बहुत अग्रणी नेता थी भाजपा की। उनके पति को पहले गिरफ्तार किया जा चुका है। यह जो भ्रष्टाचार का मामला हमारे सामने आया, यह इकलौता नहीं है। इससे पहले भी हम आपको बता चुके हैं कि कर्नाटक में रिश्वत के मामले में किस तरह से लोग जो खुद भाजपा के साथ जुड़े रहे हैं, वह बाहर आते रहे हैं। अब यह देखिए दूसरी खबर, यह uttar pradesh के लखीमपुर से जुड़ी हुई है। आशीष मिश्रा, शायद आपको नाम याद हो। यह खबर देखिए जो आपको दिखाई दे रही है इस समय स्क्रीन पर। यह बताता है कि आशीष मिश्रा, जिनके ऊपर बहुत ही गंभीर आरोप है किसान आंदोलन के समय एसयूवी को उन्होंने जिस तरह से किसानों और पत्रकारों के ऊपर चलाया था, चार लोगों की मौत हुई थी, वह तमाम आ, कोशिशों के बावजूद दोबारा जब जेल गए तब किस तरह से अलग सा कानून उनके साथ है। यह जो पूरा का पूरा मामला है, इस तरह की जो अनगिनत खबरें हैं वह बताती हैं कि देश में अलग-अलग ढंग के कानून अलग-अलग लोगों के लिए हो रहे हैं और शायद यह हर एक भारतीय नागरिक के लिए चिंता का सबब है। इसी तरह से uttar pradesh के चंदौली से ये जो खबर आपको इस समय स्क्रीन पे दिखाई दे रही है कि किस तरह से पुलिस दबिश के लिए एक व्यक्ति के घर पहुंची जिसे अपराधी बताया गया और वहां पर जिस तरह से मारपीट हुई परिजनों से, जिस व्यक्ति के दबिश के लिए पहुंची थी उसकी लड़की की मौत हो जाती है। परिजनों का कहना है कि यह मौत पिटाई की वजह से हुई, हंगामा और विवाद तगड़ा हो रहा है। इसी तरह से अब आप देखिए कि एक ही देश में अलग-अलग कानून किस तरह से हैं। कर्नाटक में एक मामले में पाँच साल पुरानी पोस्ट पर एक दलित एक्टिविस्ट की गिरफ्तारी होती है, उसके खिलाफ मामला बनाया जाता है। वहीं पर यह खबर जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही है, यह भी बताने के लिए काफ़ी है कि किस तरह से मौत के बाद भी इस देश में जाति इतनी इंपॉर्टेंट है। वहां पर लाश जलाने से दलित परिवार को वंचित किया जाता है और कहा जाता है कि तुम नीचे उतार कर लाश जलाओ। यह जो पूरा का पूरा माहौल है, उससे एक बात बहुत साफ हो रही है कि देश को वापस मनुस्मृति के दौर में, जहां पर कानून अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग ढंग से काम करता है, तकरीबन वही माहौल इस देश में अलग-अलग इलाकों में ऑलरेडी लागू होता दिखाई दे रहा है। इसी बीच यह खबर भी ध्यान से देखिए कि एक तरफ जहां नफरत फल फूल रही है, यह एक नया बिजनेस बन गया है, वहीं दूसरी तरफ सरकार कितनी खामोशी से ऐसी नौकरियों को ख़त्म कर रही है जहां पर आम भारतीय नागरिकों को, या यूं कहें जो पिछड़ा समाज है, उसे एक सरकारी नौकरी मिलने का विकल्प था, एक मौका मिलता था। रेलवे ने कई पद बहुत खामोशी से ख़त्म कर दिए और इन पदों की सूची देखिए जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही है। इसमें रसोइया हैं, टाइपिस्ट हैं, साफ सफाई करने वाले हैं, बढ़ई, पेंटी, पेंटर, माली, ये सारे काम करने वालों की नौकरियों की छुट्टी हो गई। एक तरफ जहां नौकरियां ख़त्म हो रही हैं, वहीं दूसरी तरफ दूसरे ढंग की नौकरियों को जो प्रमोशन मिल रहा है, शायद वह राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जब हम बात करते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की, उनके नेतृत्व की, तब उन तमाम चीज़ों पर चर्चा बहुत कम होती है। लेकिन ऐसे में ही कुछ खबरें ऐसी भी हैं जो बता रही हैं कि लोग आवाज़ उठा रहे हैं और बहुत बुलंदी से बहुत सही सही सवाल पूछ रहे हैं। ऐसी ही एक खबर जिग्नेश मेवानी की है। जिग्नेश मेवानी जिस तरह से गिरफ्तार किए गए, दोबारा गिरफ्तार किए गए, गुजरात में आकर assam police उन्हें ले गई, उसके बाद जब वह रिहा हुए उन्होंने delhi में संवाददाता सम्मेलन किया। आप देखिए वह जो बुनियादी सवाल उठा रहे हैं, वह जो सवाल उठा रहे हैं कि जिस विकास का वादा था वह विकास कहाँ गया, गुजरात को इतने बड़े पैमाने पर नशे में क्यों ढकेला जा रहा है, आखिर इतने बड़े पैमाने पर जो नशा आ रहा है, जो अडानी पोर्ट्स में उतर रहा है, एक के बाद एक पकड़ा जा रहा है, वह जा कहाँ रहा है। यह जो सवाल जिग्नेश उठा रहे हैं, या जिस तरह से देश की सर्वोच्च अदालत ने अंततः यह कहा कि कोई भी सरकार किसी भी भारतीय नागरिक को किसी भी सुविधा से सिर्फ इसलिए महरूम नहीं कर सकती कि उसने कोरोना वैक्सीन नहीं लिया, कोरोना टीका नहीं लगाया या प्रिवेंशन का मेजर नहीं लिया। यह नागरिक का बुनियादी अधिकार है। या जिस तरह से देश के चीफ जस्टिस प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से कहते हैं कि अदालतों को काम करने में इसलिए मुश्किल हो रही है क्योंकि जो चुनी हुई सरकारें हैं, जो ब्यूरोक्रेसी है, वह मदद नहीं कर रही। यह जो ज़रूरी सवाल उठाए जा रहे हैं, शायद इन्हें आगे बढ़ाना ज़रूरी है। और इसी क्रम में आप यह तस्वीर देखें जो तमिलनाडु से आई है। वहाँ मई दिवस को इस तरह से मनाया गया उन्होंने कहा कि देश में bulldozer का शासन नहीं हो सकता। bulldozer के खिलाफ देश के हर कोने से आवाज़ बुलंद करने वाले लोग दरअसल बता रहे हैं, जो लोग भारत से प्यार करते हैं, वतन से प्यार करते हैं, वे इस वतन के नागरिकों से भी प्यार करते हैं, उनके अधिकारों से बहुत प्यार करते हैं। और शायद bulldozer इस प्यार पर भारी पड़ने लगता है जब ये आवाज़ें कम होने लगती हैं। लिहाजा बहुत ज़रूरी है कि हम अपने वतन से प्यार को मजबूती से सामने रखें। एक भारतीय नागरिक दूसरे भारतीय नागरिक के पक्ष में मजबूती से खड़ा हो, तभी लोकतंत्र की जो डाइवर्सिटी है वह जिंदा रहेगी। शुक्रिया।